हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे, बहुत खुश होंगे, मस्त होंगे और तंदुरुस्त होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी राम राम। ये सुबह सात बजे का टाइम है और सासू माँ को मैंने पपीता काट के दिया है कि पहले पपीता खा लो, क्योंकि सुबह सुबह मैं इनको खाली पेट पपीता देती हूँ तो इनका पेट अच्छे से साफ़ हो जाता है। घूमना फिरना तो बंद हो गया है, सारा दिन बिस्तर में ही रहना है, हालत ऐसी हो गई है। तो अभी इनको पपीता दे के और फिर मैं अपना साफ़ सफाई का काम शुरू कर लेती हूँ। आज है सात अक्टूबर और आज से नवरात्रि शुरू हो गए हैं। तो आप सभी को सबसे पहले नवरात्रों की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता रानी करे कि आप सबके घर में कोई भी कष्ट ना आए, आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएं। इन नवरात्रों में माता रानी आपके घर में आकर खुद विराजमान हो जाएं, यही मेरी माता रानी के चरणों में प्रार्थना है। अभी अपना साफ़ सफाई का काम कर लेती हूँ, फिर सासू माँ को नहलाना है, उनकी मालिश वगैरह करनी है, काफ़ी सारे काम हैं। सुबह के खाने में भिंडी की सब्ज़ी बनाऊंगी। तो भिंडी को मैंने धो के रख दिया है कि पानी अच्छे से निचड़ जाएगा, क्योंकि भिंडी जब बिल्कुल सूखी सूखी होती है ना तभी काटने में अच्छा लगता है, नहीं तो उसमें लार ज़्यादा बनती है और भिंडी मतलब पकाने में भी ज़्यादा सही नहीं रहती है। तो मैं तो उनको कुछ टाइम पहले धो के रख देती हूँ। और फिर मैंने भिंडी जो है विशाल के पापा जी को दे दी है काटने के लिए कि आप बैठे हो तब तक भिंडी काट दो, मैं माँ जी को नहला देती हूँ, उनकी मालिश वगैरह कर देती हूँ। बहुत सारे काम हो जाते हैं और अगर ये बैठे हैं छोटी छोटी सी मेरी हेल्प कर देंगे तो मेरा भी काम टाइम से हो जाएगा। कोई नीटिंग की वीडियो या ब्लॉग वीडियो बनानी है तो उनको मैं थोड़ा सा टाइम दे पाऊँगी। तो ये कहने लगे चलो कोई बात नहीं, इसमें कौन सा ज़्यादा टाइम लगता है, आराम का काम है, मैं कर लूँगा। और इनको भिंडी काटने के लिए दे के मैं सासू माँ को नहलाने के लिए आ गई थी। गर्म पानी से अभी इनको नहलाया है और नहला के अभी इनको देखिए इस तरह से अपने सहारे से लेकर आना होता है, अपने आप से अब ये नहीं चल पाती है। पहले तो अपना खूब दौड़ लगाती थी, पास में इतना बड़ा पार्क है, सुबह शाम उसके दो दो तीन तीन चक्कर लगा के आती थी, घूम के आती थी। लेकिन अब क्या करें, जो किस्मत में होता है वो तो होकर ही रहता है। तो अभी मैं इनके सिर में तेल मालिश करूँगी और फिर जो डॉक्टर ने दवाई दी है हाथ और पैर पे मालिश करने की वो करूँगी। तो चलिए ये सब करते करते आप सबको एक सुंदर सा भजन सुना देती हूँ। तो परमपिता कर परमात्मा की कृपा से सेवा का जो है डबल फ़ायदा मिलता है कि सेवा भी हो जाए, सिमरन भी हो जाए। परमपिता परमात्मा की याद में अगर सारे काम होते हैं तो अच्छा होता है, नहीं तो इंसान में अहंकार पैदा हो जाता है कि ये सब मैंने किया, बाकी हम सब करने कराने वाले कुछ नहीं होते हैं।
अगर परमात्मा की कृपा होती है तभी सब कुछ हम कर पाते हैं, नहीं तो जब मैं की भावना आती है तो कोई भी काम नहीं होता है। इसलिए मैं अपने अंदर कभी भी मैं की भावना नहीं आने देती हूँ। तो चलिए सुना देती हूँ एक प्यारा सा भजन। भजन पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए।
तन किस करी मरोड़ रे बंदे, या माया संग चले ना तेरी। तन किस करी मरोड़ रे बंदे, या माया संग चले ना तेरी। चाहे अरब खरब थी माया, चाहे अरब खरब थी माया। किया गरब गरद में मिलाया रे माया, कई करोड़ रे बंदे। या माया संग चले ना तेरे। मर घट पे लोग साथ में रे पिंजरी का बाँस हाथ में। भाई मर घट पे लोग साथ में रे पिंजरी का बाँस हाथ में। रे तेरी देंगे खोपड़ी फोड़ रे बंदे, या माया संग चले ना तेरी। तन किस पे करी मरोड़ रे बंदे, या माया संग चले ना तेरी। वस्त्र तारे काढ़ दे नंगा, चिता बीच तेरी टेक दे अंगा। आरे जरा से फूस में दे देंगे पतंगा रे तेरी जड़ भुज हो जा ढेरी। रे या माया संग चले ना तेरी। कह शंकर हंस बेचारा, आज हुआ कुटुंब तय न्यारा। आज छोड़ चला रे घर बाहर नरे बंदे, या माया संग चले ना तेरी। तन किस पे करी मरोड़ रे बंदे, या माया संग चले ना तेरी।
सतनाम वाहेगुरु, राधा स्वामी। तो फ्रेंड्स, आप सबको ये भजन कैसा लगा आप सब मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और भजन के जो बोल हैं, तनक इस पे करी मरोड़ रे बंदे, माया संग चले ना तेरी। जो लोग माया का अहंकार करते हैं, धन का अहंकार करते हैं, वो ये भूल जाते हैं कि ये तुम्हारे साथ नहीं जाएगी, केवल परमात्मा का नाम ही साथ जाएगा। और अभी सासू माँ की मालिश करने के बाद मैंने पोछा लगाया और फिर नहा ली हूँ। तो अभी पहले तुलसी को जो है जल अर्पित कर देती हूँ, क्योंकि ये काम मैं नहाने के बाद ही करती हूँ, चाहे मैं लेट हो जाऊँ लेकिन नहाने के बाद ही करती हूँ। और अभी नहा धो के तुलसी में जल अर्पित करके मैं तो अपना किचन में खाना बनाने की तैयारी में लग गई। और फिर सासू माँ भी थोड़ा सा सो के उठ गई थी, तो फिर कहने लगी भाई मुझे थोड़ा सा घुमा दे। तो विशाल के पापा जी थोड़ा सा इनको घुमा देंगे, क्योंकि क्या है कि सारा दिन एक ही जगह लेटे लेटे तो कमर दर्द करने लग जाती है, सारा शरीर सुन्न हो जाता है और ज़्यादा अब ये घूम भी नहीं पाती है। बस ये है कि सहारा लेके और जैसे अपनी चारपाई से लेके और यहीं हॉल में एक या दो चक्कर लगाएगी, इससे ज़्यादा ये घूम भी नहीं पाएगी। फिर तो इनको थकान महसूस होने लगती है, सिर में चक्कर बन जाता है। तो जितना ये आराम से घूम लेती है सहारा दे के, और ये अभी इनको घुमा देंगे और मैं अपना किचन में खाना बनाने की तैयारी कर लूँगी। कैसा कैसा वक्त आता है जीवन में, एक बार इंसान देखिए बच्चा होता है, फिर बड़ा हो जाता है, फिर जवान होता है, बूढ़ा हो जाता है, और जब इस अवस्था में आता है इंसान तो देखिए दूसरे के अधीन हो जाता है। तो जीवन में कभी भी कोई अहंकार नहीं करना चाहिए कि मैं तो जवान हूँ, तो ये अहंकार नहीं होना चाहिए। बुढ़ापा सबके अंदर आएगा, उम्र किसकी कितनी लंबी है कितनी छोटी है कोई नहीं जानता है, कब कैसा वक्त आ जाए कोई नहीं जानता है। इसलिए हमेशा विनम्र होकर अपने जीवन को जीना चाहिए। आजकल मैं घर घर में देखती हूँ सास बहू की तू तू मैं मैं ख़त्म ही नहीं होती है। तो मुझे तो ये समझ में ही नहीं आता है कि चलो देखिए अनबन तो हर घर में हो जाती है, मन मुटाव भी हर घर में हो जाते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता है कि उस बात का जो है बतंगड़ बना दिया जाए और उसे छोड़े ही ना। अगर बात शाम को होती है तो सुबह तक उसे भुला देना चाहिए, सुबह कोई बात होती है तो उसे शाम तक भुला देना चाहिए, तभी घर गृहस्थी में सुख शांति आ सकती है, तभी घर में जो है खुशी का माहौल रह सकता है। अगर एक ही बात से चिपक कर बैठे रहेंगे तो घर में जो है अशांति फैल जाएगी, घर का माहौल ख़राब हो जाएगा, बच्चों पर भी उसका गलत असर पड़ता है। इसलिए हमेशा जो भी हो जाता है, चाहे सास बहू के बीच में हो या किसी और के बीच में हो, उसे एक घंटे दो घंटे में ज़्यादा से ज़्यादा शाम तक उसे भुला देना चाहिए।
और अभी मैंने सब्ज़ी बना के रख दी है, आटा परात में डाल के रख लिया है। अब मक्खन निकालूँगी क्योंकि दही को भी बिलो दिया है तो साथ के साथ आटा लगा दूँगी, रोटी बना के सबको खिला दूँगी क्योंकि सुबह मैंने जो है साढ़े छः बजे काम की स्टार्टिंग की थी और इस टाइम पे पौने ग्यारह बज चुके हैं जब मैं आटा लगा रही हूँ। एक मिनट की भी मैंने जो है फुर्सत नहीं की है और काम करते करते ये टाइम हो गया है क्योंकि अकेले इतने सारे काम मैनेज करती हूँ, फिर भी आज तो विशाल के पापा जी ने मेरी काफ़ी हेल्प की है, सब्ज़ी काट के दे दी है और भी जैसे कोई काम होता है, जैसे चाय बनाना है, ये काम करना, वो उन्होंने किया है, थोड़ी सी मेरी हेल्प हो गई है। तो अभी मैंने रोटी बनानी शुरू कर दी है। बच्चों को और बच्चों के पापा को मैंने आवाज़ दी है कि आ जाओ, अपना अपना खाना ले लो, खा लो और माँ जी को भी खिला दो। तो आज सुबह के खाने में बनाई है भिंडी की सब्ज़ी, ताज़ी लस्सी है, दही भी है, ताज़ा मक्खन है और गर्मा गर्म रोटी मैंने बना दी है। तो आइए और सुबह का खाना हमारे साथ खा लीजिए। और दही लस्सी का मेरा और माँ जी का, हम दोनों का तो परहेज है क्योंकि हम दोनों दवाई खा रहे हैं तो डॉक्टर ने मना किया है दही लस्सी खटाई वगैरह ये सब चीज़ें नहीं लेनी हैं, तो इसलिए हम तो नहीं लेते हैं। बाकी फिर बच्चे हैं, इनके पापा जी हैं, इनको तो चाहिए होती है। तो आइए और सुबह का खाना खा लीजिए।
और जब मैं अब वीडियो तैयार कर रही हूँ तो ये दिन में तीन बजे का टाइम है, क्योंकि मैंने सोचा कि रात के टाइम पे फिर सामने वाले ग्राउंड में रामलीला शुरू हो जाएगी, काफ़ी तेज़ आवाज़ आएगी, तो ना तो वॉइस ओवर कर पाऊँगी और ना ही बैठ के बात कर पाऊँगी। तो वीडियो का जो मैं वॉइस ओवर के साथ ही एंड कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे। आप सब खुश रहिए, अपना अपना ध्यान रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।